रिलाइन्स कम्पनी द्वारा छला 10 वर्ष्टी वदू समय गाडा थी लगोध्योगो माटी ज़े वेश्ट मटिरल लगोध्योगो ने बंद करी देता 500 दे 600 युनीट के ज्वेमा 35-34,000 कारी गरूब बेरो जुगार थवा निकागार पर छे तेमाटे युनीटना जवापदारो एक कलेक्टर ने आवेदन पत्रा आप्यो हतो तेम शता पन कोई कारेवाही न थता कपरी परिस्ते तेमाम काया छे फ्लायर्स नो कोंट्रोक्ट आपी ज़ारा श्वाही न कारणे लोकल च्वायर्स ना इटो नो वप्राश करनार ना ता वैपारियो ने अगवरता पड़ी आवी हती तेमाटे तेम नाई कलेक्टर ने आवेदन पत्रा आप्यो हतो युनीटना जवापदार ना जणावा लगू उद्योग करनार लोको तेमाच वैपारी ओचला दस वर्ष्टी रिलाइन्स इंडस्ट्रीज ना वेश्ट फ्लायर्स खरीदी करी वप्राश करता हता अने अमना लगू उद्योगोंने संख्या आश्रे पांसो थी चस्सो युनीट हती तेमाँ जोडायला पांत्रे 24,000 मजुडों बेरोजगार नीनी कगार परावी गया शे रिलाइन्स कम्पनी ना कितलाक नफ़ा कुरूई पुताना फाइदा माटी प्राइवेट कम्पनी ना कॉंच्राक्ट आपी देता अलगू उद्योग पर भारे आफ़त आवी जवापामी शे एक तरफ सरकार ना ज कॉंच्राक पद्धती थी वेस्ट फ्लाइस वित्रण मा नफा खोरी इजारा शाहियने जे फ्लाइस्ट पर वदू आधारित लगूद उद्योग बंध थवा तेनी साथे जोडाएला 35-40,000 व्यक्तियों बेरोजगार थवाना कगर परावी देया शे मान्डवीत आलुकामा गवर्मेट परधानमंत्री आवास बनावू후 तकाली इट वाला ने मटरियल नहीं मलवाने कारणे इट बन्ती नसी इट बन्ती नसी इटमाउंंखी थाई सिए पॉरा करिए कि अपने काम करेंगे तो अमें बदाए अमारा काम पूरा करेंगे पंदर देशे माल नतिया तो इन तकलेप से आवे घरे जावा नूँ खावा नूँ घरे जावानू केटला लोकोज तबर जीवावा हमारी जवावा बेताना जा माना काम करे बटाम। फ्लास बदो केटला? पत्ता चालू है। दराइवर से पकार चालू इनो टेक्स चालू भीमो चालू तो आउ में किटला दिवसाहल से बंद राखे। प्रिक्स बनावी है आपणी गवर्मेंट प्रोल इट झे फ्लाइस नी इट आपणी नरेंदरे मोदीशाहिवे शुरत मा गुजरात मा ते रहे यां की देलू कि तमें आनी इंट बनावो तो आपने जे जमीन फर्दुरूप जमीन छे इप बगड़े नहीं एडला माटे तही ने तमें आने वेस्ट माथी तमें बेस्ट करो तो हमें आजे इसार्थक करी बताई हूं तो आजे ले भागू लोगो आजे आ धंदामा आवी और अमने आमा हेराण करी रिया चे अमारू माटरियल टोटल इलोको बजाए लई जाई छे आने बाहरनी कंपनी जे बाहर बरदी मालनी सपलाई लई जाई चे तो हमें सुरतमा ओच हमा चा तृष्ती-त्रिसटी-त्रिसजार मान बीरोजगार थे रिया चे ब्यूरो रिपोर्ट, GTV News, सूरत ब्यूरो रिपोर्ट, GTV News, सूरत